हालो लुध्यानवीज, लुध्याना में अगर आप रॉय लैंड लक्ष्री वेडिंग का मज़ा लेना चाहते हैं तो हम आपको लेकर पहुंचे हैं एम्ब्रोजिया ग्रेंड रिजॉर्ट में तो यह कहा जा रहा है कि लुध्याना का ये सबसे बड़ा रिजॉर्ट है तो चलिए आपको भी दिखाते हैं हम किसी भी पाजी फंक्षन के लिए रिजॉर्ट तो बुक करवा लेते हैं पर सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है वो होती है पार्किंग की बड़ अम्ब्रॉसिया ग्रेंड रिजॉर्ट में आपको ऐसी कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि इनका पार्किंग स्पेस जो है वो काफी हीूज है सबसे खास बात जो मुझे यहां पर देखने को मिली के इम्ब्रॉसिया ग्रेंड रिजॉर्ट काफी स्पेशियस है सो वेडिंग में क्या होता है जब कभी बारात आती है धूला घोरी पर चड़कर आता है तो उस समय कुछ रस में होती है जो रोड पर ही खड़े होकर कुछ लोग करने लग जाते हैं और जो रेलेटिव होते हैं जो लोग आते हैं शादी में सो उनको भी अनकमफर्टेबल होता है तो अगर हम बात कर रहे हैं स्पेस की तो इसके अंदर का जो पैसेज है तो यह है Ambrosia Grand Resort का reception area तो यहां पर आपको royal and luxurious function करवाने के लिए मिलेंगे ground floor पर तीन huge hall और इसके first floor पर भी आपको मिलेंगे तीन बड़े hall तो टोटल 6 halls आपको मिलेंगे और सबसे बड़ी बात यह है कि एक ही time पर आप यहां पर छे तरह के functions करवा सकते हैं आपने देखा होगा कि आजगे आज कर डेस्टिनेशन वेडिंग का अभी काफी trend है, तो लोगों को डेस्टिनेशन वेडिंग करवाने के लिए दूसरे शहरों में पड़ता है काफी कुछ arrangements करवाने पड़ते हैं सु लुधाना में पहली बार आप डेस्टिनेशन वेडिंग को एंजॉई कर सकते हैं मेहंदी, हल्दी से लेकर शादी तक के सारे फॉक्सिस आप एक ही रिजॉर्ट में कर सकते हैं क्योंकि यहां पर आपको होटेल जैसे लक्ष्रियस रूम्स की पेसिलिटी भी मिलेगी तो चलिए अब आपको हम इस रिजॉर्ट के हॉल से खाते हैं यह से रिजॉर्ट का एम रॉस्या ग्रैंड हॉल है इस हॉल में अगर आप जैसे ही एंटर करोगे आपको बिल्कुल ही यह रॉयल लुक देता है जैसे कि राजे महराजाओं की शादियां हमने देखी और सुनी होगी तो जैसे कि उसमें एकदम रॉयल और लग्जियस लुक होता था तो विल्कुल वैसा ही है और अगर आप इसके साथे साथ थीन वैडिंग भी अरेंज करवाना चाहते हो तो उसकी भी फेसिलिटी यहाँ पर है और इसके स्टाफ की बात करें तो हंडर से जादा इनके पास पर्मनेंट स्टाफ है और गैदरिंग तो इनकी 25 से लेके 2500 तक आप गैदरिंग कर सकते हो और इस हॉल के साथ साथ आपको लॉन में भी गैदरिंग और पाची फंक्शन करवाने की फिसिलिटी मिलती है अब हम पहुंचे हैं Ambrosia Green Hall में इस हॉल की अपनी ही एक एलिगेंट लुक है इसको भी एक बहुत ही बीटिफुल थीम के साथ प्रिपेर किया हुआ है हर चीजे जो है बहुत ही सलीके के साथ अरेंज करी हुए है अबियंस आप देख रहे हो डेकॉर आप देख रहे हो बहुत ही बड़ी आई सो हॉल का भी और इस हॉल की जो गैदरिंग है वो भी मैंने आपको पहले भी बताया था कि पच्ची सो तक जो अगर गैदरिंग हम कर सकते हैं गैदरिंग को अरेंज करने के लिए लॉन के भी फेसिलिटी आपको दी गई है और लॉन के साथ साथ वरांडा भी है सो किसी भी रिजॉर्ट में इस तरह की फेसिलिटी एक हॉल के साथ नहीं प्रोवाइड करवाई जाती बट यहां पर वो आपको सब मिलेंगी अब हम पहुंचे हैं अब्रोजिया पैराडाइस हॉल में तो आप देख सकते हैं कि इसका डेकॉर कितना ब्यूच्पल है बहुत अच्छे तरीके से इसको डेकोरेट किया गया है ह europé Hugo Leuk दे रहा है तो अगर बात करें कि सबसे खास बात जो इसकी लगी मुझे कि जो इसका एंत्रि पॉंट्स हैं हर हेक हॉल के एंत्रि पॉंट्स अ है वह बिलकुल डिफूरेंट दिये हुए हैं, तो कई पर confusion हो जाती है कि हमारा जो function है वो किस hall में है, हमारी पार जी किस hall में है, तो इस तरह की confusion यहाँ पर नहीं होने बारे है. तो अभी हम पहुंचे हैं, Ambrosia Grand Resort के Ambrosia Paradise Hall में, तो जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि लुक लाइक पेरडाइस, तो यहां का Ambience, यहां का Decor काफी बढ़िया है, तो इसका भी एक अलग ही थीम है, Paradise के नाम से, और अगर आप अपना कोई थीम अरेंज कर वाना चाहत करते हैं, तो Ambience की बात करें, तो Ambience इसका काफी बढ़िया है, काफी spacious है, हर hall जो यहां का है, वो काफी spacious है, और gathering में आपको बता ही चुकी हूँ कि 2500 गैदरिंग यहां पर हो सकती है सो अब हम पहुंच चुके हैं, फर्स फ्लोर पे, सो यहां पर मैं स्ट्रेल से आई हूँ, बट आपको लिफ्ट की भी फसेलिटी मिल दी है यहां का फर्स फ्लोर भी काफी spacious है, यहां पर आपको तीन हॉल्स मिलते हैं, यहां पर आप पार्टी कर सकते हैं, वेडिंग फंक्शन कर सकते हैं, रिंग सैंबली कर सकते हैं, और खाक बात थां कि जो एक मुझे लगी, कि यहां पर हर एक कोना आपको एक कमफर्ट लुप कर देता है, और एम्यास और डेकॉर, तो आप देखी रहे हैं कि कि इतना बढया है, बहुत ही लग्च्रियस लुक ले रहे हैं, तो अगर आप अम्प्रोजिया में चोटा सब फंक्शन करना चाहते हैं, चोटी सी गेट तुगेधर करना चाहते हैं, या फिर किटी पार्ट करना चाहते हैं तो एमप्रोजिया में आपको वो भी फसलिटी मिलती है और मैं जिस हॉल में खड़ी हूँ यह है बॉल रूम सो यहां पर 25 लोगों की गैदरिंग आप कर सकते हैं अगर आप गैदरिंग बढ़ाना चाहते हैं तो इसके साथ ही एक और हॉल है उसको भी आप ज जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताया कि यहां पर बैंक्विट हॉल्स के साथ साथ आपको फटेल जैसे लक्ष्री रूम्स की मिलेंगे तो तीन तरह की रूम्स है यहां पर स्वीट रूम, डिलक्स रूम और सूपर डिलक्स रूम जब भी कम किसी भी रिजॉर्ट में अपने फंक्शन की बुकिंग करवाते हैं तो रूम से बारे में जुरूर सोचते हैं कि रूम कैसा होगा, रूम की क्लीनेस कैसी होगी तो जहां पर आपको मिलेंगे नीट एंड क्लीन लक्ष्री रूम सबसे इंपोर्टन चीज होती है, वो होती है खाना, अबरोजे ग्रेंड रिजॉर्ट आपको टेस्टी एंड डिलिशियस फूड प्रोवाइट करवाने का प्रॉमिस करता है, तो यहां पर आपको केटरिंग इनकी खुद की मिलेगी, बट अगर आप अपनी कोई मनपसंद केटरिंग भी अरेंज करवाना चाहते हैं, तो वो भी आप करवा सकते हैं, और फूड में आपकी मनपसंद कोई भी आइटरम्स हो, यहां पर आप अरेंज करवा सकते हैं, वैसे इनके पास बहुत सारी इनकी फूड आइटम्स होती है, चाहे वो नौथ इंडियन हो, करवाया चाहता है, और अगर आप हाड रिंग्स के शवकीन है, तो आपको हाड रिंग्स यहां पर ज़रूर मिलेगी, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहां पर हाड रिंग्स अवेलबल होंगी, तो आपको कोई भी मनपसंद अगर आपकी हाड रिंग है, तो वो यहां यहां पर अरेंज करवा सकते हैं So, यह है Ambrosia Grand Resort जहां पर आप एक royal and luxurious wedding का मज़ा ले सकते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि यह लुध्याना का नहीं, पूरे पंचाब का एक बहुत बड़ा resort है काफी spacious है, it has a huge property, security से less है, हर एक kona बहुत एक खुबसूरती से decorate किया गया है decor काफी अच्छा है, इसका ambience काफी अच्छा है और अगर हम बात करें comfort zone और हर एक area इसका काफी comfort प्रोवाइट करवाता है अगर आप अपने खर का कोई भी function या बात ही arrange कवाना चाहते हैं, एक बार यहां पर आकर शुरूर विजिट कर सकते हैं आपको यह वीडियो कैसी लगी आप हमें comment box पे message कर सकते हैं Thank you for watching